हेलो दोस्तों, तो जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हम लोग प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन कर रहे हैं, जिसमें हम लोग टारगेट लिए हैं Bihar bord class 12th का जो history का 2021 का क्वेश्चन पेपर है, जिसमें से हम लोग फर्स्ट पार्ट कर लिए थे। आज ये दूसरा पार्ट है और नेक्स्ट जो पार्ट आएगा उसमें कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि 3 वीडियो में आपका 2021 का क्वेश्चन पेपर कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं हम। देखिए, इसमें क्वेश्चन नंबर 16 था, प्लासी का युद्ध कब हुआ था। ये पूछा था आपका प्लासी का युद्ध कब हुआ था, तो 1757। किसके किसके बीच हुआ था? सिराजुद्दौला और अंग्रेज के बीच। अगला इसमें देखिए, अगला फैक्ट क्या हो सकता है पूछेगा, कारगिल युद्ध कब हुआ था, तो 1999। इसी में लिख लीजिएगा लोग, बक्सर का युद्ध जो हुआ था वो 1764 में हुआ था। इसको भी पूछने की संभावना है, बक्सर की युद्ध जो है वो 1764 में। अगला है पानीपत का प्रथम युद्ध 1526, बाबर और इब्राहिम लोदी, जिसमें बाबर की जीत हुई थी। और पानीपत का द्वितीय युद्ध 1556 में हुआ था और अकबर और हेमू रबी के बीच, जिसमें अकबर की जीत हुई थी। तीसरा है पानीपत का तृतीय युद्ध, तो 1761 में ये मराठों के बीच हुआ था। अगला है कलिंग की युद्ध 261 ईस्वी में हुआ था, जिसमें कलिंग ने सिंध पर आक्रमण किया था। तो कुल मिलाकर इसमें से आपका ज़्यादा से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है तो ये प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध और कलिंग का युद्ध और पानीपत का प्रथम युद्ध, ये चार आपको याद होना चाहिए। चलिए आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है 17 नंबर कि 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन के अध्यक्ष कौन चुने गए थे, तो इसमें होगा अंबिका चरण मजुमदार। इससे अगला एक और था जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था 1924 में बेलगांव में हुआ था, तो उसके अध्यक्ष जो थे वो महात्मा गांधी थे। तो इससे ऐसे पूछ सकता है कि 1924 के बेलगांव अधिवेशन के अध्यक्ष कौन चुने गए थे, तो महात्मा गांधी। या ऐसे पूछ सकता है कि महात्मा गांधी किस अधिवेशन के अध्यक्ष चुने गए थे, तो वो बेलगांव होगा। अगला देखिए 18 है भारत के प्रथम राष्ट्रपति, तो राजेंद्र प्रसाद, कल भी हमने आपको बताया था, जिनको 24 जनवरी 1950 में चुना गया था। आगे देखिए, जय हिंद का नारा, दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया। ये आपका क्वेश्चन पूछा था। अब इससे रिलेटेड जितना नारा है देख लीजिए, करो या मरो का नारा, भारत छोड़ो, ये महात्मा गांधी जी के द्वारा नारा दिया गया। अगला है आराम हराम है का नारा पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया गया। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये बाल गंगाधर तिलक के अनुसार दिया गया। तो इतना सबको आप याद रखिएगा। आगे देखिए, हड़प्पा किस युग की सभ्यता है, तो कांस्य युगीन सभ्यता है। अगला है मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है, तो मोहनजोदड़ो का जो अर्थ होता है वो मृतकों का टीला होता है। इसके खोजकर्ता कौन है? RD Banerjee. आगे देखिए, भारतीय पुरातत्व का पितामह किन्हें कहा जाता है? तो अलेक्जेंडर कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का पितामह कहा जाता है। अगला देखिए, हड़प्पा का उत्खनन किया, यानी कि हड़प्पा का उत्खनन किसने किया था? तो दयाराम सहनी ने। कब किया था? ये लगभग 1920 के आसपास किया था। खैर एग्जैक्ट नहीं आता, ये RD Banerjee का याद रखिएगा 1921 में। और हड़प्पा किस नदी के किनारे है? तो रावी नदी के किनारे। और इससे एक और आता है कि हड़प्पा किस भाषा का शब्द है? तो सिंधी भाषा का शब्द है। यहाँ पे याद रखिएगा सिंधी भाषा का शब्द ये पूछता है। आगे देखिए, कालीबांगा स्थित है कहाँ? राजस्थान में। कालीबांगा जो है वो राजस्थान में है। इसका अर्थ क्या होता है कालीबांगा का? तो काले रंग की चूड़ियाँ। अगला है 25 नंबर, पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की? तो पाटलिपुत्र की स्थापना जो है वो उदयनी के द्वारा किया गया था। और ऐसे पूछ देता है कि किन नदियों के संगम पर किया गया था, तो वही गंगा एवं सोन नदी, और साथ में एक झुंझुन नदी भी दे देता है या गुंगू नदी, ऐसे करके ये देता है। तो ये खासतौर पे दो आप याद रखिएगा, गंगा एवं सोन नदी। अगला है 26 नंबर, भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल किस काल को कहा जाता है? तो गुप्त काल को कहा जाता है। अगला है वेदों की संख्या कितनी है? तो वेदों की संख्या 4 है और पुराणों की संख्या 18 है और वेदांग की संख्या जो है वो आपका 6 है। तो इसमें से दो ही आप याद रखिएगा, वेद एवं पुराण की संख्या। चलिए आगे देखिए, अगला है आपका मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? यहाँ देखिएगा मौर्य लिखा गया, टाइपिंग मिस्टेक है। मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य हो जाएगा। अगला है द्रौपदी किनकी पत्नी थी? तो ये द्रौपदी जो थी वो अर्जुन, युधिष्ठिर और भीम, इन तीनों की पत्नी थी। तो उपरोक्त ऑप्शन देगा आपका उपरोक्त में से सभी, तो वहाँ पे सभी आपको टिक करना है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 30 है, विक्टोरिया टर्मिनल किस स्थापत्य शैली का उदाहरण है? तो नव गथिक शैली हो जाएगा, यहाँ गथिक होगा, पथिक टाइपिंग मिस्टेक हुआ है। या चलिए आगे देखिए, गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण, गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? तो गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण देखिए इसमें कंफ्यूजन आता है, कहीं कहीं 1913 कहीं 1911 देता है। तो खैर यहाँ पे 1911 लिया गया है। और ऐसे गेटवे ऑफ इंडिया जो है वो मुंबई में है और इंडिया गेट जो है वो दिल्ली में है। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, इंडिया गेट जो है दिल्ली में है और गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है। आगे देखिए, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? तो 1853 में लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में हुआ था। कहाँ से कहाँ तक चला था? तो मुंबई से थाने तक। अगला है 33 नंबर क्वेश्चन, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब आए? तो 9 जनवरी 1915 में। इसी दिन 9 जनवरी को प्रवासी दिवस के रूप में मनाया गया। अगला है सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू हुआ? तो 1930 में। किसके द्वारा? तो महात्मा गांधी के द्वारा।
अगला आप देखिए, गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले। अगला क्वेश्चन है आपका, दांडी मार्च से किस आंदोलन की शुरुआत हुई? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन। आगे देखिए, बिंबिसार किस वंश का शासक था? तो हर्यक वंश हो जाएगा। अगला है 38, प्रियदर्शी किस शासक का नाम था? तो अशोक हो जाएगा। अगला है अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक कौन है? तो कालिदास है। अगला है भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को। अगला देखिए, महाभारत में गंगा पुत्र किसे कहा गया है? तो यहाँ पे हो जाएगा भीष्म को। अगला है मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? तो 1906 में। आगे देखिए, तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? देखिए पहले ये जो था भारत में स्थित था, लेकिन अभी ये पाकिस्तान में चला गया। अगला देखिए, बक्सर का युद्ध 1764। अगला स्थायी बंदोबस्त लागू हुआ कब हुआ था? 1793। मैंने बताया भी था किसके शासनकाल में हुआ था स्थायी बंदोबस्त, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आगे देखिए, भारत में रेल चली कब? 1853 में, मुंबई से थाने। हालांकि ये रिपीटेड क्वेश्चन आ गया है, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है। चलिए आगे देखिए, पाकिस्तान शब्द किसने दिया? तो चौधरी रहमत अली। यहाँ पे अगला है 48 नंबर, मेगास्थनीज किसके दरबार में आया? तो चंद्रगुप्त मौर्य। एक और देखिएगा, फाहियान का पूछता है बार बार, फाहियान किसके दरबार में आया था? तो वो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था। इसको नो कौन है? ये जो मौर्य था ये चंद्रगुप्त मौर्य का यहाँ से मौर्य आ गया था टाइपिंग मिस्टेक की वजह से। अगला क्वेश्चन नंबर 49 यहाँ से हो गया कि हर्यक वंश के संस्थापक कौन थे? तो बिंबिसार। अगला क्वेश्चन नंबर 50 से, गांधी इरविन समझौता कब हुआ? 1931 में, जिसे इरविन पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है। अगला देखिए, साइमन कमीशन भारत कब आया? तो 1928 में। अगला है हम्पी नगर किस राज्य से संबंधित है? तो विजयनगर साम्राज्य से। <coughs> ऐसे पूछ देता है विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? तो 1336 में। अगला है अयगार व्यवस्था संबंधित है किस साम्राज्य से? तो विजयनगर साम्राज्य से। अगला क्वेश्चन नंबर 54 है, अलबरूनी किसके साथ भारत आया? तो महमूद गजनवी। अगला क्वेश्चन नंबर 55 है, चौथी बौद्ध संगीति किसके काल में हुई? तो कनिष्क के काल में हुई थी। अगला देखिए, बंगाल में भक्ति आंदोलन का प्रसार किस संत ने किया था? तो रामानंद। अगला है तलवंडी किसका जन्म स्थान है? तो गुरु नानक का। अगला, बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? तो कबीर का। अगर वीडियो आपको फास्ट लग रहा होगा तो आप लोग वीडियो को पॉज करके यानी कि रोक कर देख सकते हैं, अदरवाइज नहीं तो आप नोट कर लीजिए, नोट ही कर लीजिए, वो बेस्ट होगा आपके लिए। आगे देखिए, कैप्टन हकिंग्स किसके दरबारी थे? तो जहांगीर के। अगला है लास्ट क्वेश्चन, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो विलियम जॉन्स ने। तो ये रहा आपका सेकंड पार्ट, और नेक्स्ट पार्ट जो भी मैं लाऊंगा उसमें लगभग यही 40 से 45 क्वेश्चन बचा हुआ है, क्योंकि ये 60 क्वेश्चन है और 40 होना चाहिए, लेकिन मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट कुछ दिया था जिसके वजह से ये क्वेश्चन की संख्या 60 हो गई। और जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें मैं नेक्स्ट वीडियो में 2021 का क्वेश्चन पेपर टोटली कंप्लीट कर दूंगा। और नेक्स्ट जो भी आएगा आपका प्रीवियस ईयर में तो 2020 का आप हम history का चालू करेंगे, उसके बाद 2019 का, और उसके बाद जैसे क्रम में चलता रहेगा लगभग 2015 तक या 16-17 तक हम लोग सॉल्व करेंगे। और उसके बाद पॉलिटी हो गया, ये सारे मैंने जो जो विषय आपको बताया था उन सब का सॉल्यूशन कराया जाएगा। और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।